दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का Tech Mitr YouTube चैनल पर। और आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आपको कितने दिनों में कितनी वीडियो YouTube पर अपलोड करनी चाहिए। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपने काफ़ी सारी वीडियोस ज़रूर देखी होंगी, लेकिन वहाँ पर आपको जो एग्जैक्ट जानकारी है, एग्जैक्ट जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको नहीं देते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि YouTube के हिसाब से 48 घंटे में एक दिन होता है, ना कि 24 घंटे में एक दिन। जैसे कि हम लोगों के हिसाब में मान लीजिए कि 24 घंटे में एक दिन हम मानते हैं, लेकिन YouTube के हिसाब से आपको 48 घंटे में एक दिन यानी कि माना जाता है। सो इस हिसाब से अगर आप वीडियो एक दिन छोड़ के एक दिन भी डाल रहे हैं तो वो भी सही है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से आपको वीडियो कैसे अपलोड करनी है, यानी कि कितने दिन में आपको कितनी वीडियो अपलोड करनी चाहिए YouTube पर। देखिए ये चीज़ डिपेंड करता है आपकी कैटेगरी पर, ये डिपेंड करता है कि आपका चैनल किस कैटेगरी का है, उस कैटेगरी के हिसाब से आपको वीडियो डालनी होती है। मान लीजिए कि आपका जो चैनल है वो वाइन्स वगैरह आप बनाते हो उस पर, या फिर कॉमेडी कैटेगरी का है, तो वहाँ पर आप महीने में तीन वीडियो, चार वीडियो, पाँच वीडियो तक डाल सकते हैं। मान लीजिए आपका चैनल ब्लॉगिंग का है तो ब्लॉगिंग के लिए आप एक दो दिन गैप कर सकते हैं। हालांकि daily video अपलोड करनी चाहिए ब्लॉगिंग में भी, लेकिन अगर नहीं हो पाता है तो दो से तीन दिन भी आपका गैप यहाँ पे चल सकता है। इसके बाद भी आप वीडियो को अपनी अपलोड कर सकते हो। अब हम बात कर लेते हैं टेक कैटेगरी की। दोस्तों टेक कैटेगरी में क्या है कि टेक कैटेगरी में आपको daily video अपलोड करना ही पड़ेगा, daily video अपलोड करना पड़ेगा। और कोशिश ये करिए कि आप एक से दो वीडियो अपलोड करिए। अब देखिए होता क्या है YouTube पर कि जो भी टेक कैटेगरी चैनल है वहाँ पर क्या दिक्कत होती है कि आप जितना ज़्यादा कंटेंट अपलोड करोगे YouTube पर उतने चांसेस बढ़ जाते हैं कि आपका चैनल बूस्ट हो जाए वहाँ पर। देखिए जहाँ पर और भी कैटेगरीज हैं जहाँ पे आपको daily video अपलोड करनी होती है, लेकिन एक कैटेगरी टेक जो है ये कैटेगरी ऐसी है कि यहाँ पर आपको दो वीडियो, मान लीजिए एक नहीं, एक से लेकर के दो वीडियो तक अपलोड करनी आवश्यक है। मान लीजिए आपसे दो वीडियो नहीं हो रही है तो एक वीडियो तो ज़रूर से ज़रूर अपलोड करिए। यहाँ पर ये नहीं है कि आप अड़तालीस घंटे में एक वीडियो अपलोड करो, यहाँ पे आपको चौबीस घंटे में एक वीडियो या फिर हो सके तो दो वीडियो तक अपलोड करनी चाहिए। क्योंकि हो क्या रहा है कि टेक कैटेगरी में काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन है और जो भी YouTube पर नया नया आ रहा है वो केवल YouTube टिप्स दे रहा है या फिर मान लीजिए कि कुछ ऐप वगैरह रिव्यू करते हैं वहाँ पर, वो इस तरीके से जो है लोग आ रहे हैं। तो यहाँ पर ज़रूरी ये हो जाता है कि आप जितने ज़्यादा कंटेंट देंगे YouTube पर, जितना ज़्यादा कंटेंट आप अपलोड करेंगे उतने चांसेस होंगे कि आपका जो चैनल है वो ग्रो हो जाए, आपकी जो वीडियो है वो वायरल हो जाए। लेकिन मैं देख रहा हूँ यहाँ पर YouTube पर काफ़ी दिनों से काफ़ी सारे क्रिएटर्स हैं जो कि मेहनत कर रहे हैं, लगातार वीडियोस को अपलोड कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पर उनकी वीडियो ना तो वायरल हो रही है और ना ही उनका चैनल उस तरीके से बूस्ट हो पा रहा है। इवन मैं अपनी बात करूँ तो मैं भी इस तरीके से मैं कर रहा हूँ YouTube पर डेली एक से लेकर दो वीडियो, तो कभी कभी एक वीडियो, कभी कभी दो वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। लेकिन उसके बावजूद भी आप देखिए कि चैनल पर अच्छे तरीके से रीच नहीं आ रही है। जिस तरीके से व्यूज़ आने चाहिए उस तरीके से वीडियो पर व्यूज़ नहीं आ रहे हैं। यानी कि कहने का मतलब ओवरऑल चैनल जो है वो अच्छे तरीके से बूस्ट नहीं हो पा रहा है। तो देखिए कंपटीशन काफ़ी है YouTube पर। आपको अगर चैनल अपना खड़ा करना है, YouTube पर काम करना है, तो हम सबको मतलब जिस जो भी जिस कैटेगरी का है उस हिसाब से आपको वीडियो अपलोड करना पड़ेगा। अगर आपका टेक कैटेगरी का चैनल है, अगर आपका ब्लॉगिंग कैटेगरी का चैनल है, अगर आपका फूड कैटेगरी का चैनल है, तो वहाँ पर आपको रेगुलर वीडियो अपलोड करनी होगी। देखिए यहाँ पर मैं ये नहीं कहता कि रेगुलर वीडियो अपलोड करने से ही आपका चैनल बूस्ट हो जाएगा। कुछ लोग ऐसे हैं जो कि महीने में एक वीडियो डालते हैं लेकिन उनका वीडियो वायरल जाता है, उनका जो चैनल है वो बूस्ट हो जाता है। लेकिन देखिए यहाँ पर जब आप daily video अपलोड करते हो एक से लेकर दो तक, तो होता क्या है कि आपके चैनल पर बूस्ट होने का जो है चांस ज़्यादा बढ़ जाता है, यानी कि आपके वीडियो का वायरल होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं यहाँ पर कि आपका जो चैनल है वो ग्रो कर जाए। तो इस हिसाब से हमको daily video अपलोड करनी है। अगर आपका चैनल किसी दूसरी कैटेगरी का, मान लीजिए कि ब्लॉगिंग करते हैं या फिर आप फूड वगैरह बनाते हैं, तो वहाँ पर भी आपको एक वीडियो डेली अपलोड करनी पड़ेगी। और अदरवाइज़ अगर आपका चैनल वाइन्स का है या फिर आप कॉमेडी वगैरह वीडियो बनाते हैं तो वहाँ पर आपको मान लीजिए कि महीने में तीन से चार वीडियो तक आप अपलोड कर सकते हैं, कोई इशू नहीं होने वाला है। सो आशा करता हूँ आपको जो मैंने समझाया वो समझ में आ गया होगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.